Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys Facebook ad series के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about ad scheduling. Guys ad scheduling नाम से तो आपको बहुत ही इजी सा टॉपिक लगता है। इसका सीधा सा मतलब यह है कि किस टाइम पर हम चाहते हैं कि हमारा एड चले, तो हम लोग कुछ एनालिसिस वगैरह कर लेते हैं कि हमारा एड जो है अगर इस टाइम पर चलेगा तो हमारे लिए बेनिफिशियल रहेगा, वो टाइम हम लोग वहाँ पर जाकर सेट कर लेते हैं। बट गाइज किस तरीके से हमको इसके पोटेंशियल को यूज़ करना है, किस तरीके से हमें एनालिसिस करनी, किस तरीके से हमें समझना है कि वास्तव में हमें किन टाइम पर जो हमारे एड्स हैं उनको चलाना है, बाकी टाइम पर हम अपने एड्स को नहीं चलाना चाहते हैं। क्योंकि गाइज अगर आपकी ऑडियंस बहुत ज़्यादा और आपका जो बजट लिमिटेड है, आप ज़रूर ये चाहोगे कि आप केवल एक पोटेंशियल टाइम पर ही अपने एड्स को रन करो। आप नहीं चाहोगे कि थ्रू आउट द डे आपके जो एड है वो रन हो, उससे बहुत सारे इंप्रेशंस वगैरह जो है आपके वेस्ट हो जाएंगे। बट कैसे हम वो मेन टाइम फ्रेम सेट करें या किस तरीके से हम एनालिसिस करें कि हम सही अपने टाइम फ्रेम को सेलेक्ट कर पाएँ, ढूंढ पाएँ कि ये वाला जो हमारा टाइम फ्रेम है ये हमारे लिए बेहतर है। अगर हम इस टाइम फ्रेम के अंदर अपने एड्स को या कैंपेन्स को रन करते हैं तो देयर आर हाई चांसेस कि हमें कन्वर्जन मिलेगा। ठीक है, तो इस चीज़ को करने के दो मेजर तरीके हैं, वैसे बहुत सारे अलग-अलग तरीके हो सकते हैं, बट जिन दो तरीकों पे मैंने काम किया और मुझे रिजल्ट्स मिले, मैं वो दो तरीके आपको बताने वाला हूँ। एक तो पहला तरीका ये है कि मैं अपने जो हमारे सोशल मीडिया के पेजेस हैं, अलग-अलग जो भी हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उनके जो पेजेस हैं, मैं उनकी रिसर्च करता हूं, उनकी पोस्ट की रिसर्च करता हूं कि एक्टिवली मेरी जो ऑडियंस है वो किस टाइम पे ऑनलाइन रहती है और जो मेरी ऑडियंस है वो किस टाइम पे किस टाइप के इंटरेक्शंस करती है। तो गाइस अगर इस चीज़ को मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊं तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो हम लोग आ जाते हैं अपने फेसबुक अकाउंट के अंदर और गाइस यहाँ पर मैं आ चुका हूँ अपने पेज के ऊपर। ठीक है, तो अब अगर गाइस हम लोग इस पेज की एनालिटिक्स है, इस पेज की जो इनसाइट्स है उसको स्टडी करने की कोशिश करें और ये फिगर आउट करने की कोशिश करें कि जो लोग इस पेज पे हैं या जो लोग इस पेज को फॉलो करते हैं, इस कंटेंट से इंटरैक्ट करते हैं, वो किस टाइम पीरियड के अराउंड ना इस, इस पेज के कंटेंट से इंटरैक्ट करते हैं। अगर हमें ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी तो हमें समझ में आने लगेगा, थोड़ी थोड़ी सी क्लियरिटी हमारी होने लगेगी कि अच्छा ये जो एक टाइम पीरियड है ना, यहाँ पर जो हमारे पेज है उससे लोग इंटरैक्ट कर रहे हैं और हमारे पेज पे भी वही कंटेंट है, उसी टाइप का कंटेंट है जिस टाइप का हम ऐड रन करने जा रहे हैं, तो यहाँ से हम कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। एक तो ये तरीका मैं भी आपको प्रैक्टिकली दिखा भी देता हूँ इस चीज़ को। एक तो हमारा ये तरीका है। दूसरा तरीका जो है वो ये है कि जो हमारे ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कैंपेन्स होते हैं, मैं उन कैंपेन्स की परफॉर्मेंस देखता हूं कि वो कैंपेन किस वक्त बेहतर तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। थोड़ा सा अगर हमारे पास ज़्यादा डेटा है तो ज़्यादा बेहतर हो जाता है। देखो जब कभी भी हम लोग एनालिसिस करते हैं on the basis of data, इस बात को ध्यान रखो कि अगर आपके पास ज़्यादा डेटा होती, जितनी ज़्यादा डेटा होगी आप समझ लो एनालिसिस आपकी उतनी बेहतर होगी। जितनी कम डेटा के ऊपर आप एनालिसिस करोगे एनालिसिस उतनी आपकी एक्यूरेट नहीं होगी। डेटा जितनी ज़्यादा होगी एनालिसिस उतनी ज़बरदस्त होगी। तो मैं कोशिश करता हूं कि थोड़े ज़्यादा दिनों की डेटा उठाई जाए और एक कैंपेन को या एक एड ग्रुप को हम लोग पिक कर लेते हैं कि देखते हैं कि इस एड ग्रुप के अंदर जो हमें कन्वर्जन्स देखने को मिले या जो हमारे एंड रिजल्ट्स थे जो हम अचीव करना चाहते हैं वो देखने को मिला, तो वो किस टाइम फ्रेम में हमको देखने को मिला, इसको भी हम लोग प्रैक्टिकली देख लेंगे। तो ये दो मेजर तरीके हैं जिनसे मैं ये एक्चुअली डिसाइड करता हूं कि जो हमारे कैंपेन्स हैं वो किन टाइम में बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं। ठीक है, अगेन हम लोग इस चीज़ का केवल एनालिसिस कर सकते हैं, कॉन्क्रीट तरीके से ये तब तक नहीं कहा जा सकता जब तक हम लोग फिर से कैंपेन्स ना रन कर लें। बट एनालिसिस के लिए, डेटा कलेक्ट करने के लिए कुछ ना कुछ चीज़ों की तो ज़रूरत पड़ेगी ना, तो वो इस टाइप से हम लोग इस बेसिस पर वो डेटा जो है ना वो कलेक्ट करते हैं। तो गाइज अगर हम लोग आ, सबसे पहले इस चीज़ को देख लें कि ये ऑप्शन हमें कहाँ मिलता है, Ad Scheduling का हमें ऑप्शन कहाँ मिलता है, फिर हम लोग देख लेंगे किस टाइप से Ad Scheduling के लिए कौन सा टाइम परफेक्ट होगा। अगर इस तक पहुंचना है तो कैसे हम ऑर्गेनिक डेटा को यूज़ कर सकते हैं, कैसे हम हमारी जो पेड ऐड की डेटा है उसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ अपने Google Ads के अकाउंट पे, हम लोग को क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है। कैंपेन मैं एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, कोई भी कैंपेन ऑब्जेक्टिव। और गाइज यहाँ पर अगर हम लोग आ जाएँ, ये मैं कैंपेन लेवल की सेटिंग्स पे हूँ एंड यहाँ पर मुझे कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन जो है वो ऑन करना पड़ेगा। और उसके बाद अगर मैं नीचे आऊँ यहाँ पर शो मोर ऑप्शंस के ऊपर, तो आप देखो Ad Scheduling मैं यहाँ पर नहीं एडिट कर पा रहा हूँ। एंड द रीजन is क्योंकि Ad Scheduling तब तक आप नहीं रन कर पाएंगे जब तक आप डेली बजट के ऊपर होंगे। अगर आपको Ad Scheduling रन करनी है then you have to switch it to lifetime budget. तो मैंने लाइफ टाइम बजट पर स्विच कर दिया। नाउ आप देखो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है Ad Scheduling को एडिट करने का, ठीक है। और यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो कि run ads on a schedule on a specific time period. अगर आपको एड्स रन करना है तो आप इसको चेक करोगे। अब इसने आपसे टाइम वगैरह तो पूछा नहीं, तो गाइस वो चीज़ हमें मिलती है नेक्स्ट लेवल पर, that is actually our ad set level. तो यहाँ पर आप केवल इनिशियल सेटिंग करते हो और उसके बाद आप अपने एड सेट लेवल पर आ जाते हो। तो गाइज अगर कैंपेन लेवल पर आपने यहाँ वाला जो ऑप्शन है इसको चेक कर रखा है तो एड सेट लेवल पर आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। बहुत ही सिंपल है, जैसे आपको किसी स्पेसिफिक टाइम के ऊपर अपने एड्स को रन करना है, बाकी टाइम के ऊपर आपको एड्स को नहीं रन करना है। लेट से आपको यहाँ पर हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं कि संडे, सैटरडे यानी ऑल डेज में, ठीक है, एवरी डेज आप ट्वेल्व ए एम पर रन करना चाहते हो, ठीक है। एंड यहाँ पर मंडे को केवल आप इस टाइम पीरियड के बीच में अपने एड्स को रन करना चाहते हो, तो there is very nice segmentation कि किस टाइप से आप रन करना चाहो। लेट से मैं सैटरडे को केवल इवनिंग में रन करना चाहता हूँ, एक मैंने कैंपेन बनाया, और यहाँ पर संडे को भी मैं केवल इवनिंग वाला जो हमारा टाइम पीरियड है उसमें मैं रन करना चाहता हूँ। So we have all these options कि हम अपने मुताबिक जो भी हमें लगता है, जो भी हमने रिसर्च करके निकाला हुआ है कि हमारे लिए परफेक्ट टाइम हो सकता है अपने एड्स को रन करने के लिए, वो टाइम हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। So this is what we can do with ad scheduling. अब जो मैंने आपको बताया था कैसे आप अपने सोशल मीडिया के पेजेस को यूज कर सकते हैं, तो गाइज अगर मैं यहाँ पर आ जाऊँ अपने फेसबुक पेज के ऊपर, ठीक है, तो फेसबुक पेज पे हमें एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप आ जाओ इनसाइट्स का। इनसाइट्स इज बेसिकली इस पेज की जो आपको एनालिटिक्स होती है वो पता चलती है। Just simply go to this insights, ठीक है। इनसाइट्स के आप ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको और भी बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शन दिख जाएंगे, राइट। तो आपको क्या करना है, सिंपली जाना है पोस्ट की इनसाइट पे। तो अगर मैं पोस्ट की इनसाइट्स पे जाता हूँ तो आप देख सकते हो when your fans are online, ठीक है, किस टाइम जो आपके फैंस, फैंस का यहाँ पर मतलब वो होता है कि जो लोग आपके इस पेज को लाइक करते हैं वो आपके फैंस हो गए। तो when your fans are actually online, ये आप देख सकते हो।
ठीक है। तो संडेज में, मंडेज में यहाँ पर आपको सारा कि डे वाइज अगर आप स्टडी करना चाहो तो डे वाइज आप देख सकते हो कि आपके कौन कितने फैंस जो है ना किस टाइम में और किस डेज में ऑनलाइन रहते हैं। तो यहाँ अगर आपको कुछ चेंजेस दिख रहे हैं तो उसके हिसाब से आप जो है डेटा कैप्चर कर सकते हो। ये हो गया हमारा टाइम, ठीक है। तो अगर आप देखो ऑन एन एवरेज तो यहाँ पर आप देख रहे हो बहुत ही बड़ी डिप है एक, ठीक है। तो विच इज़ लाइक कि यहाँ पर देखो आप टेन से लेकर यहाँ पर अगर हम लोग देखें पाँच बजे तक, ठीक है, तो मुझे अच्छा ट्रैफिक यहाँ पर नहीं मिलेगा, राइट, दस बजे से लेकर पाँच बजे तक। बाकी अगर आप देखो तो यहाँ इवनिंग टाइम में मुझे बहुत ही अच्छा ट्रैफिक मिलने के चांसेस हैं क्योंकि यहाँ पर जो लोग हैं वो ऑनलाइन हैं। तो गाइस इस टाइप से हमें इंसाइट्स मिल जाती। तो ये तो ऑर्गेनिक हो गई, मैंने केवल आपको फेसबुक के पेज के बारे में बताया। आप कोई भी सोशल मीडिया यूज़ कर रहे हैं, लेट्स से आप इंस्टाग्राम यूज़ कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो यूज़र्स हैं वो किन टाइम पीरियड में आपकी प्रोफाइल के साथ इंटरेक्ट करते हैं वो आप स्टडी कर सकते हैं। Now coming to the ads part, paid ads मतलब हमारे जो कैंपेन्स हैं या हमारे जो एड ग्रुप्स हैं वो किन टाइम्स में परफॉर्म करें, अगर मुझे ये स्टडी करना है तो how I can do that. जैसे मैं यहाँ पर आ जाता हूँ एंड गाइज यहाँ पर मैं एक एड सेट के ऊपर हूँ, ठीक है। मुझे क्या करना है सिंपली, तो गाइज उसके बाद मुझे सेगमेंटेशन में जाना है, then I will go to by delivery, ठीक है। और बाय डिलीवरी में अगर आप देखो यहाँ पर तो आपको ऑप्शन मिलता है टाइम ऑफ द डे, ठीक है। टाइम ऑफ द डे आप सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। एड अकाउंट टाइम जोन, यानी कि जिस टाइम जोन में ये एड अकाउंट है, जिस टाइम जोन में एक एड अकाउंट है, let's say Indian time zone में, तो उसके हिसाब से मुझे रिपोर्ट्स मिल रही हैं कि इंडियन लेट्स से आठ से नौ बजे के बीच में जो मेरी लिंक क्लिक्स आई वो मेरी कितने आई, ठीक है। इसके बीच में जो हमें कन्वर्जन मिला वो कितने में मिला। अब मैं यहाँ पर देख रहा हूँ दस से ग्यारह के बीच में जो मुझे कन्वर्जन मिल रहे हैं वो थोड़े से सस्ते मिल रहे हैं। तो क्या ये वो इंपॉर्टेंट टाइम जोन है जिसके बारे में हम लोग सोच रहे हैं, जिस टाइम पे हम अपना एड्स रन करना चाहते हैं, राइट। कहीं पर आपको देखने को मिलेगा कि कहीं पर आपको बहुत जो है ज़्यादा आपको कॉस्ट पर कन्वर्जन देनी पड़ रही है। तो इस हिसाब से आप सेगमेंटेशन करके ना आपका जो टाइम के हिसाब से जो परफॉर्मेंस आ रही है उसको आप प्रॉपरली स्टडी कर सकते हैं, राइट। यहाँ पर एक और पॉइंट जो मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर जब मैं सेगमेंटेशन करने जा रहा था, जैसे मैं सेगमेंटेशन के ऊपर जाता हूँ तो आप यहाँ पर देखते हो कि आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। दैट इज पहला जो है वो है हमारा एड अकाउंट टाइम जोन, ठीक है, कि हमारा जो एड चल रहा है वो इंडियन टाइम जोन के हिसाब से चल रहा है, ठीक है, एंड ये दिख रहा है लोगों को दूसरे टाइम जोन के अंदर। तो हम जो रिपोर्ट देखना चाहते हैं, हम जो डेटा देखना चाहते हैं, वो अपने एड अकाउंट टाइम जोन के हिसाब से देखना चाहते हैं। यस, व्यूवर्स टाइम जोन के हिसाब से हम नहीं देखना चाहते हैं। ज़्यादातर केसेस में आपको एड अकाउंट टाइम जोन के ही हिसाब से देखना है, क्योंकि इसी हिसाब से फिर फर्दर आप प्लानिंग करते हो। आप इस हिसाब से एड्स नहीं रन करते हो कि दुबई में इस वक्त क्या टाइम हो रहा होगा तो उसके हिसाब से आप अपने एड्स नहीं रन करते हो, आप अपने एड्स रन करते हो इंडियन टाइम के हिसाब से, ठीक है। तो इंडियन टाइम में लेट से अगर हम बात करें कि इंडियन टाइम में अगर आप मॉर्निंग में परफॉर्म कर रहे हो, विच मीन्स दैट यूएस में आप जो है इवनिंग में परफॉर्म कर रहे हो, तो ज़्यादातर केसेस में एड अकाउंट टाइम जोन ही होता है। बट आपको समझना पड़ता है कि अगर मैं यहाँ पर मॉर्निंग में परफॉर्म कर रहा हूँ, विच मीन्स दैट कि यूएस में उस वक्त इवनिंग हो रही होगी और वहाँ पर इवनिंग में परफॉर्मेंस आ रही होगी, ठीक है। तो ये हमको समझने की ज़रूरत है। और यहाँ पर जब आपको Ad Scheduling का जो ऑप्शन है वो सेलेक्ट करने का भी ऑप्शन मिलता है, तब भी यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है यूज व्यूअर्स टाइम जोन। आप जो है व्यूअर्स का टाइम जोन यूज़ करना चाहते हो या use this accounts time zone, इस अकाउंट के टाइम जोन के हिसाब से आप करना चाहते हो। तो लेट्स से अगर आप यूएस में एडवर्टाइज कर रहे हो और यहाँ पर आपने इंडियन जो है टाइम सेट कर दिया, विच मीन्स दैट कि आप इंडियन टाइम के हिसाब से कर रहे हो और यूएस में उस वक्त मॉर्निंग हो रही हो या जो भी दूसरा टाइम हो रहा वो हो रहा है। यहाँ पर नाइन पी एम हो रहा है, आपका इंडियन टाइम के हिसाब से नाइन पी एम पे एड रन हो रहा है, बट यूएस में उस वक्त जो भी टाइम हो रहा होगा उस वक्त यूएस वाले ऑडियंस को दिखेगा। तो इट्स नॉट लाइक यूएस वाला टाइम जोन, राइट। तो आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा कि आप किस वाले को यूज़ करना चाहते हो। अगर आप व्यूअर्स के टाइम जोन को लिखना चाहते हो तो आप व्यूअर्स के टाइम जोन के हिसाब से कर सकते हो। This is again one option which is there. तो गाइज कभी-कभी ये छोटे-छोटे ऑप्शन जो होते हैं ना, हम इनको इतनी तवज्जो नहीं देते हैं या हम इनको इतना सीरियसली नहीं लेते हैं। हमें लगता है बहुत ही सिंपल सा ऑप्शन है, सीधा सीधा बात हो रही है, Ad Scheduling की तो बात करें, मतलब हम इस टाइम पे ऐड रन करना चाहते हैं, हम इस टाइम पे ऐड नहीं रन करना चाहते। बट अभी आपने देखा कि इस चीज़ तक पहुंचने के लिए कि हम क्या चीज़ें यहाँ पर सेलेक्ट करें। आप देखो कितने सारे हमारे पास अप्रोचेज हैं, कितने सारे ऑप्शंस हैं, कितने सारे चैलेंजेस होते हैं जिनको हम लोग फिगर आउट करते हैं, जिनको हम मैप करते हैं और उसके बाद यहाँ पर हम लोग अपने जो सेटिंग्स हैं उनको हम लोग करते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ ऐसे छोटे-छोटे पॉइंट्स पे भी आप लोग ध्यान रखेंगे, तभी आप बेहतर तरीके से, एक परफेक्ट तरीके से ना Facebook Ads के इकोसिस्टम को, Facebook Ads को आप समझ सकते हैं और इससे ज़्यादा से ज़्यादा जो एडवांटेज है वो आप ले सकते हैं। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.